ਹੈਲੋ ਜੀ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਮੇਰੇ ਚੈਨਲ ਤੇ। ਮੈਂ ਹਾਂ ਦੀਪ ਕੌਰ। ਅੱਜ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਬਹੁਤ ਅਹਿਮ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਇਤਿਹਾਸ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਯਹੂਦੀ ਧਰਮ ਜਿਹੜਾ ਆ ਉਹਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਕਿੱਥੋਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਜੇਕਰ ਵੀਡੀਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਧੀਆ ਲੱਗੇ ਤੇ ਇਸ ਨੂੰ ਲਾਈਕ ਤੇ ਸ਼ੇਅਰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ ਦਿਓ। ਤੇ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਕੋਲਡ ਕ੍ਰਾਈਮ ਸਟੋਰੀ ਚੈਨਲ ਹੈ ਉਹ ਤੋਂ ਜਿਹੜੀ ਅਪਲੋਡ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਸੋ ਆਓ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਯਹੂਦੀ ਧਰਮ ਕਿੱਥੋਂ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹਦੀ ਕਿੱਥੋਂ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਹੋਈ ਹੈ। ਸੋ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਵੀਡੀਓ ਸਟਾਰਟ। ਪਰ ਜੇ ਮੇਰੇ ਚੈਨਲ ਤੇ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਆਏ ਨੇ, ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਦੇਖ ਰਹੇ ਨੇ, ਉਹ ਮੇਰੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਫਟਾਫਟ ਕਰ ਦਿਓ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ, ਨਾਲ ਲੱਗਾ ਬੈਲ ਆਈਕਨ ਜ਼ਰੂਰ ਦਬਾ ਦਿਓ ਤਾਂ ਜੋ ਮੇਰੀਆਂ ਆਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਦਾ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪਹੁੰਚ ਸਕੇ। ਹੁਣ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ video start, let's watch the video.
यहूदियों की तारीख क्या है और ये अपने आप को bani israel क्यों कहलाते हैं? प्यारे दोस्तों, आज की इस खास वीडियो में हम आपको बताएंगे कि bani israel कौन है, किस नबी की औलाद हैं और bani israel के अकायद क्या हैं और फ़लस्तीन को लेकर bani israel मुसलमानों के साथ क्यों झगड़ते हैं। इसके अलावा bani israel के मशहूर अंबिया कौन-कौन हैं, ये भी आपको बताएंगे। वीडियो बहुत ही अहम है, इसलिए वीडियो को आपने स्किप नहीं करना और आखिर तक लाजमी देखना है। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि bani israel हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद हैं और क्योंकि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का एक नाम या लक़ब इसराइल भी था, इसी निस्बत से ये bani israel कहलाते हैं। दोस्तों, क्योंकि bani israel हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद हैं, इसलिए याकूब अलैहिस्सलाम की और उनकी औलाद की दास्तान का बयान करना ज़रूरी है। दरअसल यही दास्तान bani israel की भी दास्तान है, तो चलिए ये दास्तान शुरू करते हैं। याद रहे कि हज़रत इसहाक बिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दो बेटे थे, महीस और याकूब। कहा जाता है कि बाप बड़े बेटे महीस और माँ छोटे यानी याकूब अलैहिस्सलाम से ज्यादा मोहब्बत करती थीं। एक दिन बाप ने बड़े बेटे से फरमाइश की कि उन्हें शिकार का गोश्त खिलाया जाए। ये सुनकर महीस शिकार की नियत से जंगल की तरफ चल दिया, जबकि माँ ने याकूब अलैहिस्सलाम से कहा कि तुम जल्दी से बकरी ज़िबाह करके बाप को गोश्त पेश करो और दुआएं ले लो। जब बड़ा बेटा शिकार करके वापस आया तो ये देखकर सख्त परेशान और रंजीदा हुआ कि याकूब अलैहिस्सलाम ने उसके आने से पहले ही वालिद को गोश्त खिला दिया। इस बात पर उसके दिल में भाई के खिलाफ दुश्मनी पैदा हो गई। सूरत हाल को भांपते हुए माँ ने याकूब अलैहिस्सलाम को मशवरा दिया कि वो भाई के गैज़ो गज़ब से बचने के लिए घर छोड़कर अपने मामू के पास इराक के शहर हरान चला जाए, क्योंकि इस मशवरे में वालिद की राय भी शामिल थी। इसलिए याकूब अलैहिस्सलाम रात के पहले पहर ही घर से निकल गए।
वो रात और अगला दिन सफ़र में गुजारने के बाद अगली रात एक आबादी के करीब खुली जगह में पत्थर को तकिया बनाकर सो गए। आंख लगी तो ख्वाब देखा कि जमीन से आसमान तक एक सीढ़ी लगी हुई है जिसके जरिए फरिश्ते ऊपर नीचे आ जा रहे हैं। इसी असना में अल्लाह ने आपसे मुखातिब होकर कहा, मैं तुझको अनकरीब बरकत दूंगा और तेरी औलाद को कसीर यानी ज्यादा कर दूंगा। ये जमीन तेरे लिए कर दूंगा और तेरे बाद तेरी औलाद के लिए। दोस्तों, बताया जाता है कि इसी वादे और बात को लेकर bani israel यानी यहूदी आज तक दावा करते हैं कि ये ज़मीन यानी फ़लस्तीन तो खुदा ने हमारे नाम कर दी हुई है, यानी अल्लाह की तरफ से हिबा है। इसलिए कोई दूसरी कौम और फ़लस्तीनी मुसलमान किस तरह से इस पर अपना हक जता सकते हैं। रिवायात में आता है कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम जब ख्वाब से बेदार हुए तो बहुत खुश थे। अल्लाह का शुक्र अदा किया और मन्नत मानी कि जब भी मैं सलामती के साथ अपने वालिद के पास वापस पहुंचा तो इस जगह जहां सपना देखा था अल्लाह की इबादत के लिए एक घर तामीर करूंगा और अपने माल का दसवां हिस्सा अल्लाह की राह में खैरात कर दूंगा। चुनाचे उस जगह को छोड़ने से पहले आपने उस पत्थर को जिसे तकिया बनाकर सोए थे तेल मल दिया ताकि वापस आकर पहचानने में आसानी हो। और हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम अपने मामू लाबान के पास हरान शहर पहुंचे। मामू भांजे को देखकर बहुत खुश हुआ, सीने से लगाया और खूब खातिर तवाज़ो की। रिवायात बताती हैं कि लाबान की दो बेटियां थीं, बड़ी का नाम लिया और छोटी का नाम राहील था। क्योंकि छोटी बहुत ही हसीनो जमील थी, लिहाजा याकूब अलैहिस्सलाम ने मामू से उसका रिश्ता मांग लिया, जिस पर लाबान ने कहा कि तुम छह साल तक मेरी बकरियां चराओ, कुछ रिवायात में सात साल तक भी लिखा है, तो मैं तुम्हारी शादी राहील से कर दूंगा। इस वादे पर याकूब अलैहिस्सलाम छह साल या सात साल तक मामू की बकरियां चराते रहे। जब मुद्दत पूरी हुई तो लाबान ने अजीज़ो अकारिब और दोस्तों को जमा करके याकूब अलैहिस्सलाम का निकाह अपनी बेटी से कर दिया। अब शादी की पहली रात जब याकूब अलैहिस्सलाम अपनी दुल्हन के पास गए तो पता चला कि निकाह राहील से नहीं बल्कि बड़ी बेटी लिया से कर दिया गया है। सुबह हुई तो मामू से पूछा कि ये क्या माजरा है। मामू ने जवाब दिया कि हमारे यहाँ रिवाज के मुताबिक बड़ी बेटी के होते हुए छोटी बेटी की शादी नहीं हो सकती।
लेकिन मैंने तो छोटी का हाथ मांगा था, याकूब अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया। इस पर लाबान ने कहा कि अगर तुम्हें उससे शादी करनी है तो और सात साल मेरी बकरियों की देखभाल करनी होगी। ये सुनकर याकूब अलैहिस्सलाम ने मजीद सात साल मामू की बकरियां चराने की हामी भर ली। और जब सात साल मुकम्मल हुए तो लाबान ने राहील की शादी भी याकूब अलैहिस्सलाम से कर दी। याद रहे उस वक्त दो बहनों से एक मर्द की शादी ममनू ना थी। दोस्तों, रिवायात के मुताबिक हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने राहील से शादी के बाद कुछ वक्त मामू के पास गुजारा और फिर अहलो अयाल के साथ अपने वतन केनान, जो मौजूदा फ़लस्तीन है, वापस जाने की इजाज़त चाही। ये सुनकर लाबान बहुत गमगीन हुआ, क्योंकि उसकी दो बेटियां, बच्चे और भांजा, जिसने बीस साल उसके पास गुजारे, अब बिछड़ रहे थे। उसने याकूब अलैहिस्सलाम को कुछ दिन और रुकने को कहा, मगर उन्हें अल्लाह की तरफ से हुक्म हो चुका था कि अब वापस अपने वतन केनान, याद रहे फ़लस्तीन का पुराना नाम केनान था, वहां जाकर दीने इस्लाम की तबलीग करो। इसलिए वो मामू से इजाज़त लेकर वापसी के सफ़र पर रवाना हो गए। भांजे को रुखसत करते हुए लाबान ने अपनी बेटियों को जहेज़ के तौर पर बहुत सारी भेड़ बकरियां और सामाने खुर्दोनोश साथ दिया। कहा जाता है कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने सफ़र करते हुए केनान के नज़दीक पहुंचकर एक ऐसी जगह पड़ाव डाला जहां करीब ही उनका भाई महीस रहता था। लेकिन याकूब अलैहिस्सलाम को इस बात का इल्म न था। गांव के लोगों ने महीस को खबर दी कि एक काफिला खवातीन, बच्चों और भेड़ बकरियों के साथ हरान से केनान जा रहा है और काफिले के सालार का नाम याकूब है। ये सुनकर पहले तो महीस परेशानी और ताज्जुब में पड़ गया कि ये कौन लोग हैं जो इतना मालो असबाब लेकर यहां से गुजर रहे हैं। लेकिन फिर जल्द ही बीस साल पुरानी दास्तान याद आ गई कि हो ना हो ये मेरा भाई याकूब हैं। लिहाजा वो चार सौ भेड़ बकरियां और कुछ साथियों को लेकर उसकी तरफ चल पड़ा। जब याकूब अलैहिस्सलाम को ये खबर मिली तो बहुत गमगीन हुए कि जिस भाई की वजह से मुझे वतन छोड़ना पड़ा, अगर वो ही आ रहा है तो मुझे परेशान करेगा। मगर ऐन उसी वक्त आसमान से फरिश्ते ने आकर कहा, गमगीन ना हो और भाई का इस्तकबाल करें। ये सुनकर उनकी हिम्मत बंधी, अपने रेवड़ से कुछ जानवर बतौरे तोहफा लिए और आगे बढ़कर भाई का इस्तकबाल किया। महीस ने जब इतनी मुद्दत के बाद भाई को देखा तो गुस्सा जाता रहा। पास आकर याकूब अलैहिस्सलाम को सीने से लगा लिया और साथ ले जाकर खूब खातिर तवाज़ो की।
हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम चंद दिन भाई की मेज़बानी में गुजार कर जब आगे बढ़े तो 20 साल पुराने रास्तों को तलाश करते हुए यरूशलेम के करीब उस मकाम तक पहुंच गए जहां उन्होंने 20 साल पहले पत्थर के तकिए पर सर रखकर रात गुजारी थी। उन्हें अपनी मन्नत याद आ गई, लिहाजा बेटों को साथ लेकर उस पत्थर को तलाश करना शुरू किया जिस पर तेल मलकर गए थे। अगरचे बहुत वक्त गुजर चुका था, लेकिन अल्लाह की मदद व ताईद हासिल थी, इसलिए जल्द ही वो पत्थर तलाश कर लिया और अपनी मानी हुई मन्नत के मुताबिक बेटों के साथ मिलकर वहां अल्लाह का घर तामीर किया, जिसे आज हम बैतुल मुकद्दस के नाम से जानते हैं। प्यारे दोस्तों, यहाँ आपको ये बताते चलें कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के बाद दाऊद अलैहिस्सलाम ने इस इमारत को दोबारा तामीर करना शुरू किया और फिर उनके बेटे जनाब सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जिन्नात की मदद से यहाँ एक इमारत तामीर की, जिसे यहूदी हैकले सुलेमानी के नाम से पुकारते हैं। बताया जाता है कि ये इमारत रोमियो और बाबलियों के हमलों में तबाह हो गई थी, मगर इसकी एक दीवार बाकी है जिसे दीवारें गिरिया और वेस्टर्न वॉल भी कहा जाता है। आपने तस्वीरों में या वीडियोस में यहूदियों को अक्सर इस दीवार के साथ खड़े होकर तौरात पढ़ते देखा होगा। यहूदियों का ये भी मानना है कि मुसलमानों ने अपने दौरे इक्तदार में इस जगह पर मस्जिद अक्सा तामीर की है कि जहां कभी हैकले सुलेमानी मौजूद था। इसलिए हमें जब भी मौका मिला हम मस्जिद अक्सा को गिराकर दोबारा ग्रेट हेकल तामीर करेंगे। तो दोस्तों, बात हो रही थी याकूब अलैहिस्सलाम की। याद रहे कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की दो बीवियां और दो बांदियां थी, लिया और राहील दो सगी बहनें और मामू की बेटियां, जिनसे शादी करके आप इराक से यरूशलेम वापस जा रहे थे। जबकि बांदियों में जुल्फा और बल्हा के नाम रिवायात में मिलते हैं। इन सब के बदन से पैदा होने वाली औलाद और जिस नंबर पर उन बच्चों की पैदाइश हुई उसकी तफसील कुछ इस तरह है। पहली बीवी लिया से रैबून, शमून, लावी, यहूदा, लिस्याकार और जबूलून बेटे पैदा हुए, जबकि एक बेटी दीना भी पैदा हुई। दूसरी बीवी राहील से यूसुफ और बिन्यामीन दो बेटे पैदा हुए। बांदी जुल्फा से जात और आशर दो बेटे पैदा हुए और बांदी बल्हा से दान और नफ्ताली दो बेटे पैदा हुए। यूं याकूब अलैहिस्सलाम के बारह बेटे और एक बेटी थी। इन्हीं बारह बेटों से आगे चलकर bani israel के बारह कबीले वजूद में आए। याद रहे कि bani israel से मुराद इसराइल की औलाद है, क्योंकि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का दूसरा नाम इसराइल था, जिसका मतलब है अल्लाह का बंदा। लेकिन हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के एक बेटे यहूदा के नाम की मुनासबत से उन्हें यहूदी भी कहा जाता है।
प्यारे दोस्तों, इस किस्से की इब्तिदा दरअसल हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से होती है और वो इसलिए कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम इसहाक अलैहिस्सलाम के बेटे और इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पोते हैं। इस तरह सलन ये आले इब्राहीम है और हम मुसलमान हर नमाज में आले इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर दरूद भेजते हैं। लेकिन दोस्तों, ये दास्तान जानबूझकर हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम से शुरू की गई है, क्योंकि उनके वालिद हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम के जंक्शन से आले इब्राहीम दो हिस्सों bani israel और बनी इस्माइल अलैहिस्सलाम में बंट जाते हैं और यही वो नुक्ता है जिसे समझने की ज़रूरत है। हमारे यहाँ यहूदियों के बारे में बहुत लोग ये नहीं जानते कि यह कौन और bani israel से इनका क्या रिश्ता है। दोस्तों, ये तो हर कोई जानता है कि हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दो बीवियां थीं। पहली बीवी बीबी सारा से औलाद न होने पर आपने फ़िरौन मिस्र की बेटी सैयदा हाजरा से दूसरी शादी कर ली, जिनके बदन से अल्लाह ने आपको हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की शक्ल में फर्जंद अता किया। अगरचे ये अल्लाह का हुक्म और इरादा था, लेकिन बाज़ मुअर्रिख लिखते हैं कि जब दूसरी बीवी हाजरा अलैहिस्सलाम के यहाँ बेटा पैदा हुआ तो दो औरतों के दरमियान चपकलिश शुरू हो गई। इसलिए हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम बीबी हाजरा और नौमौलूद इस्माइल अलैहिस्सलाम को यरूशलेम से कोसों दूर वादिये मक्का में सफ़ा और मरवा के मकाम पर छोड़ आए और इसी जगह आज हमारे हज का एक अहम रुकन है। याद रहे कि बीवी हाजरा और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के मक्का चले जाने के बाद अल्लाह ने बीबी सारा को भी बेटा अता कर दिया, जिसका नाम इसहाक रखा गया और इन्हीं इसहाक अलैहिस्सलाम के बेटे याकूब अलैहिस्सलाम की नस्ल को bani israel कहा जाता है। यूं समझ लीजिए कि इसहाक अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम दो भाई थे। छोटे भाई इसहाक अलैहिस्सलाम की नस्ल जो फ़लस्तीन में फली फूली और bani israel कहलाई, जिसमें से दानियाल अलैहिस्सलाम, यूसुफ अलैहिस्सलाम, अय्यूब अलैहिस्सलाम, दाऊद अलैहिस्सलाम, एलिया अलैहिस्सलाम, सुलेमान अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम जैसे आली मर्तबत अंबिया अलैहिस्सलाम ने जन्म लिया। जबकि बड़े बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद सरजमीन हिजाज मौजूदा सऊदी अरब की वादी मक्का में आले इस्माइल के नाम से आगे बढ़ी। इस तरह रिश्ते के लिहाज से bani israel और बनी इस्माइल का जन यानी सगे चचाजाद भाई हैं।
और इसी bani israil के एक कबीले कुरैश की शाख बनी हाशिम में खातिमुन नबीयीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जन्म हुआ। प्यारे दोस्तों, ये सारी दास्तान बयान करने का मकसद ये था कि आपको bani israil और बनी इस्माईल के बारे में तफसील से बताया जाए। और आप जान चुके हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दो बेटों से ये सिलसिला चला। हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम के बेटे याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद bani israil कहलाई, जबकि इस्माईल अलैहिस्सलाम की बनी इस्माईल। अब आपको मौजूदा दौर के यहूदियों के बारे में बताते हैं जो खुद को bani israil कहते हैं। इन यहूदियों और अरबों यानी मुसलमानों में जो झगड़ा चल रहा है, इस झगड़े की असल वजह हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम पर वही होने वाले वो जुमले हैं जिनका जिक्र वीडियो के शुरू में हुआ था कि जब हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने मामू के घर जाते हुए रास्ते में पत्थर पर सर रखकर रात गुजारी और वो ख्वाब देखा जिसमें अल्लाह ने उन्हें बशारत दी कि मैं तुझे बरकत दूंगा, तेरी औलाद को कसीर कर दूंगा और ये ज़मीन तेरे लिए कर दूंगा और तेरे बाद तेरी औलाद के लिए। प्यारे दोस्तों, इसी खुदाई वादे की रिवायत को लेकर यहूदी ये bani israil ये दावा लिए घूम रहे हैं कि अल्लाह ने तो हमारे दादा याकूब बिन इसहाक से बरकत का अहद किया था, फिर bani israil के अलावा और बनी इस्माईल से कैसे कोई नबी आ सकता है? और ये ज़मीन यानी फ़लस्तीन तो उस वक्त से हमारे नाम हिबा कर दी गई थी और हम bani ismail के नबी यानी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ना तो मानते हैं और ना ही अर्ज़ फ़िलिस्तीन को छोड़ने के लिए तैयार हैं, क्योंकि ये हमारे दादा याकूब अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने खुद अता की है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए यहाँ ये भी बताते चलें कि bani israil यानी यहूदी इस्माईल अलैहिस्सलाम की वालिदा बीबी हाजरा अलैहिस्सलाम को लौंडी का दर्जा देते हैं। इसराइली लिटरेचर के मुताबिक फ़िरौन मिस्र ने उनके परदादा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को लौंडी अता की थी और लौंडी कभी मालकिन हो नहीं सकती, यानी सारा वालिदा इसहाक अलैहिस्सलाम की हम मर्तबा नहीं हो सकती। उनका अपनी किताबों में ये बात लिखने का मकसद ये था कि इस्माईल अलैहिस्सलाम को लौंडी का बेटा जाहिर करके अपने दादा हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम से कमतर साबित किया जाए। नऊज़ुबिल्लाह। प्यारे दोस्तों, मुस्तनद रिवायात के मुताबिक दरअसल हुआ यूं था कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम तबलीगे इस्लाम की वजह से इराक के बादशाह नमरूद के जुल्मो सितम का निशाना बने और तंग होकर जब अपना आबाई वतन वादिये बाबुल छोड़ने पर मजबूर हुए तो अपनी बीवी हज़रत सारा अलैहिस्सलाम को लेकर फ़लस्तीन की तरफ निकल पड़े।
रास्ते में मिस्र का मुल्क आता था, वहां पहुंचे तो बादशाह मिस्र फिरौन को उसके लोगों ने खबर कर दी कि इब्राहीम नाम का एक मुसाफिर आया है, जिसके साथ उसकी इंतहाई हसीनो जमील बीवी भी है। फिरौन का मामूल था कि अगर किसी बाहर से आने वाले शख्स की बीवी खूबसूरत हो तो उसे अपने पास रख लेता था। लिहाजा उसने हुक्म दिया कि उस औरत को मेरे सामने पेश किया जाए। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास फिरौन के कारिंदे इस गरज से आए कि अपनी बीवी सारा को बादशाह के पास भेजो, तो उन्होंने अल्लाह से दुआ की कि जिस तरह तूने मुझे नमरूद की आग से बाहिफाजत निकाला, इसी तरह इस बादशाह की बुरी नीयत से मेरी पाक बाज बीवी सारा को महफूज रखना। क्योंकि आप मुसाफिर और अकेले थे, इसलिए बेबसी की हालत में बीबी सारा को फिरौन के दरबार में रवाना कर दिया। जब पैगंबरे खुदा की बीवी फिरौन के सामने गई तो वो उनके हुस्नो जमाल को देखकर दीवाना हो गया और खराब नीयत से उनकी तरफ बढ़ने लगा। ये देखकर बीबी सारा ने नमाज पढ़नी शुरू कर दी और अल्लाह से दुआ की कि ए मालिक, मैंने अपने शौहर के सिवा किसी को नहीं देखा, मुझे फिरौन के गलत इरादे से महफूज रखना। जब नमाज से फारिग हुई तो फिरौन ने हाथ बढ़ाया, लेकिन इस दौरान उसे अजाबे इलाही ने पकड़ लिया। वो बेहोश होकर गिर पड़ा। मुअर्रिखीन लिखते हैं कि उसके मुंह से झाग निकलने लगी और करीब था कि वो मर जाता। ये देखकर सारा अलैहिस्सलाम परेशान हो गई कि अगर ये मर गया तो बादशाह के कत्ल का इल्ज़ाम मुझ पर लग जाएगा। उन्होंने फिर अल्लाह से दुआ की कि इसे ठीक कर दे। जब वो ठीक हो गया तो उसने दोबारा वही हरकत की और सारा अलैहिस्सलाम को दोबारा दुआ करना पड़ी। जब दो बार अजाब से गुजरा तो उसे यकीन हो गया कि ये औरत इंसान नहीं बल्कि जिन्नात में से है। उसने अपने कारिंदों से कहा कि तुम तो किसी जिन को मेरे पास ले आए हो और इसे वापस इसके शौहर के पास ले जाओ। वो सारा अलैहिस्सलाम की शख्सियत और करिश्मात से इस कदर मुतासिर हुआ कि जाते हुए उसने अपनी बेटी हाजरा अलैहिस्सलाम उन्हें तोहफे में दे दी, जिसे बीबी सारा अलैहिस्सलाम ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की खिदमत में पेश किया और उन्होंने उनसे निकाह कर लिया, क्योंकि तब तक उनकी कोई औलाद ना थी। और इस तरह बीबी हाजरा अलैहिस्सलाम के बदन से अल्लाह ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को पहला बेटा अता किया, जिसका नाम इस्माइल रखा गया। याद रहे कि इस वाकिये के हवाले से bani israil ने फिरौन की बेटी हाजरा सलामुल्लाह अलैहा को कसदन कनीज़ लिखा है बा हवाला बाइबल, ताकि उसकी औलाद यानी बनी इस्माइल का मर्तबा कमतर किया जा सके। दोस्तों, याद रहे कि मकामो मर्तबा तो अल्लाह की तरफ से है, जो अल्लाह ताला ने हर नबी के लिए अता फरमाया है।
और सब नबियों का सरदार अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को करार दिया है, जो हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद में पैदा हुए। लेकिन यहूदियों में यानी bani israel में ये तास्सुब पाया जाता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो के दारुल अंबिया यानी तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम के सरदार भी हैं, वो उनके कबीले में क्यों नहीं पैदा हुए? और यही वजह है अरबों यानी मुसलमानों और यहूदियों के बीच लड़ाई और इख्तलाफ की कि वो हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम के अलावा और किसी को अहमियत नहीं देते और ना ही bani israel से बाहर किसी को नबी मानते हैं। और आपको बताते चलें कि यहूदी इस बात पर भी जिद करते हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से जिस बेटे को कुर्बान करना चाहा वो इसहाक अलैहिस्सलाम थे, ना कि इस्माइल अलैहिस्सलाम, जैसा कि हम मुसलमानों का अकीदा है। रही बात अर्ज़ फ़लस्तीन की, तो उसे वो खुदा की तरफ से इनाम और आले याकूब यानी bani israel होने की वजह से अपनी विरासत ख्याल करते हैं। दोस्तों, विरासत से याद आया कि यहूदी हम मुसलमानों और मसीहियों की तरह किसी तब्दीली के नतीजे में दूसरे मजहब को छोड़कर यहूदी नहीं हुए, बल्कि उनका दावा है कि वो सबके सब हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद हैं, इसीलिए उन्हें bani israel कहा जाता है। प्यारे दोस्तों, तो बात हो रही थी हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की वतन वापसी की। उनकी दास्तां बयान करते करते बीच में कुछ ज़रूरी बातों का जिक्र करना पड़ा। दोस्तों, रिवायात बताती हैं कि बैतुल मुकद्दस की तामीर के बाद वहीं पर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की वालिदा राहील के यहाँ दूसरे बेटे बिन यामीन की विलादत हुई और दौरान ज़चगी राहील का इंतकाल हो गया। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपनी चहीती बीवी राहील को बैतुल मुकद्दस में ही दफन करके उनके सराहने निशानी के तौर पर एक पत्थर गाड़ दिया, जो अब तक मौजूद है। कहा जाता है कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को अपनी बीवी राहील से इस कदर मोहब्बत थी कि उनकी वफ़ात से सख्त गमगीन हुए और बैतुल मुकद्दस को छोड़कर अपने वालिद हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम के पास हेब्रोन यानी अल खलील शहर आ गए। उनका बड़ा भाई महीस भी वहां आ गया और दोनों बेटों की मौजूदगी में हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम 180 साल की उम्र में इंतकाल कर गए। याद रहे, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम की कब्रें इसी शहर में हैं।
जिसे यहूदी हैब्रोन और मुसलमान अल खलील के नाम से पुकारते हैं। दोस्तों, रिवायात में है कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने बड़ी कठिन और दुख भरी ज़िंदगी गुजारी। शुरू में बड़े भाई के डर से 20 सालों तक वालिदैन से जुदा रहे। फिर चहीती बीवी यूसुफ अलैहिस्सलाम और बिन्यामीन की माँ राहिल अल्लाह को प्यारी हो गई। और सबसे बढ़कर ये कि बाकी दस बेटों ने अपने सौतेले भाई यूसुफ अलैहिस्सलाम और बिन्यामीन को बहुत सताया, क्योंकि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को राहील के बेटों यूसुफ अलैहिस्सलाम और बिन्यामीन से बहुत प्यार था, इसलिए हर वक्त उन्हें अपने साथ रखते थे, जिस पर बाकी दस बेटे नाराज हो गए और उन्होंने साजिश करके यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं में डाल दिया। ये अलग बात है कि बाद में हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम मिस्र पहुंचकर वहां के हाकिम बने और भाइयों समेत अपने वालिद को वहां बुला लिया। तारीख बताती है कि जब हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम मिस्र गए तो उनके साथ कुनबे के सिर्फ तिरानवे आदमी थे, लेकिन बाद में जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इसराइलियों को किब्ती ईसाइयों की गुलामी से छुड़ाकर वापस यरूशलेम लाए तो उनकी तादाद छह लाख सत्तर हजार थी। प्यारे दोस्तों, रिवायात के मुताबिक हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम यूसुफ अलैहिस्सलाम की जुदाई में चालीस साल तक रोते रहे और आखिर बाप बेटा उस वक्त मिले जब यूसुफ अलैहिस्सलाम बादशाह मिस्र थे। मुलाकात के बाद हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की बीनाई लौट आई और वो 24 साल तक बेटे के पास मिस्र में रहे। लेकिन यूसुफ अलैहिस्सलाम को वसीयत की कि मौत के बाद मेरी मैयत अपने वतन फ़लस्तीन ले जाकर मेरे बाप इसहाक अलैहिस्सलाम के कदमों में दफन करना। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने वसीयत के मुताबिक उनकी वफ़ात के बाद हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की मैयत को एक संदूक में बंद करके फ़लस्तीन पहुंचाई और वसीयत के मुताबिक हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम के पास दफन किया। दोस्तों, कहा जाता है कि उस दिन से bani israel ने अपने मुर्दों को संदूक में बंद करके दफनाना शुरू कर दिया और ये रस्म आज भी जारी है। दोस्तों, उम्मीद है कि यहाँ तक आपको bani israel के बारे में काफ़ी हद तक जानकारी हासिल हो चुकी होगी कि असल में bani israel कौन है। जहाँ तक फ़लस्तीन और बैतुल मुकद्दस पर कंट्रोल और हाकमियत का ताल्लुक है, तो हकीकत यह है कि ये सरज़मीन तीनों बड़े मज़ाहिब इस्लाम, मसीहियत और यहूदियत के नज़दीक एक जैसा तकद्दुस का दर्जा रखती है और इसीलिए यहूदी हर दिन झगड़ते हैं। दोस्तों, दरअसल यहूदी एक ऐसी कौम है कि जिन्होंने हजारों साल अपनी जिंदगी अल्लाह ताला की नाफरमानी में गुजारी है।
हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के ज़माने से बनी इसराइली नामी इस कौम की शुरुआत हुई और इस यहूदी कौम की हमेशा से ही झगड़ा फसाद करने की आदत रही है। अल्लाह ताला ने भी इस पर बहुत बार लानत की है और इस bani israel के धोखेबाजी की पूरी दास्तान कुरान पाक में बयान की गई है, जिसके बाद इस कौम को हुकूमत के मनसब से हटा दिया गया और फिर उसकी जगह हुकूमत का मनसब अल्लाह पाक ने मुसलमानों को अता कर दिया। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। कल फिर मिलेंगे इंशाअल्लाह अगली किस्त के साथ। तब तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी अगली वीडियो बर वक्त आप तक पहुंचती रहे। अल्लाह हाफिज।
ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਵੀਡੀਓ ਸੀ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਯਹੂਦੀ ਧਰਮ ਦਾ ਕਿਵੇਂ ਅ, ਆਗਾਜ਼ ਹੋਇਆ, ਕਿਵੇਂ ਉਹ ਹੋਂਦ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਯਹੂਦੀ ਧਰਮ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵਿੱਚ ਦੱਸਿਆ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਕਿਵੇਂ ਦੀ ਲੱਗੀ ਕਮੈਂਟ ਬਾਕਸ ਵਿੱਚ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਿਓ। ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ।